ओम शांति। आज आपका बयालीसवां दिन वरदान का, और आज बाबा हमें एक पावरफुल ब्रेक के बारे में याद दिलाते हैं। जैसे कि मेडिटेशन में हम ब्रह्म कुमारी में सीखते हैं कि हम कैसे अपने थॉट्स को स्टॉप करें, और थॉट्स को स्टॉप करना मतलब कि ब्रेक लगाना। जैसे एक फुल स्पीड से एक गाड़ी जा रही होती है और अचानक से आपको लगे कि आप आगे जाकर के किसी को अगर आप हिट कर सकते हो, तो आप कैसे अचानक से एक ब्रेक लगाते हो। तो अगर वो ब्रेक ना हो और ब्रेक ना लगे तो आपका एक्सीडेंट होता है। इसी तरीके से परमात्मा कहते हैं कि हमें भी अपने संकल्पों पर एक पावरफुल ब्रेक लगानी पड़ती है, क्योंकि अगर हम ये ब्रेक ना लगाएं तो हो सकता है कि हमारे संबंधों में, हमारे रिश्तों में और हमारे कार्य में और हमारे खुद के शरीर की अवस्था में, जिसको कहते हैं हेल्थ, उसमें भी हो सकता है कि कुछ बहुत बड़ी दुर्घटनाएं हो जाए। फॉर एग्जाम्पल, हेल्थ के मामले देखें तो अगर कोई कहता है कि मेरा शरीर स्वस्थ नहीं है, क्या करूं, दर्द होता रहता है पूरा दिन, है ही ऐसा, बचपन से ही ऐसी मेरी हालत है। अगर इस संकल्प पे अगर ब्रेक ना लगाए जाए तो उसका तथास्तु हो जाएगा, मतलब कि जो आप कहेंगे वो सदा काल के लिए बन जाएगा, वही प्रॉब्लम सदा काल के लिए रहेगी। उसी तरीके से अगर आप अगर अपने संबंधों में भी कहें कि मेरे रिश्ते हमेशा बिगड़ जाते हैं, पता नहीं मैं मुंह खोलता हूँ या खोलती हूँ, तो सो जो बने हुए रिश्ते होते हैं वो बिगड़ जाते हैं। अगर आपने इस चीज़ को अगर आपने फुल स्टॉप नहीं लगाया तो हो सकता है कि आपका ये जीवन भर का ये अनुभव रहे कि जब भी आप मुंह खोलें तो आपके रिश्ते बिगड़ जाएं। तो आज समझते हैं परमपिता परमात्मा में कहना क्या चाहते हैं। तो आप बाबा कहते हैं आज पावरफुल ब्रेक द्वारा, ब्रेक की कौन सी वाली है, हमारे थॉट्स की, वरदानी रूप से सेवा करने वाले लाइट माइट हाउस भव। सो लाइट हाउस क्या है? वो जो कि सारे जहाज़ों को दिशा दिखाता है। यहाँ पे जहाज़ कौन है? हम आत्माएं। तो हम आत्माएं ऐसे लाइट हाउस बन जाएं जो सत्यता की दिशा, जो कि सही तरीके से सोच, सही तरीके से रहन सहन की हम एक दिशा दिखा पाए, एक लाइफस्टाइल दिखा पाए, उसके हम लाइट हाउस बन जाए, ताकि बाकी सारी जो आत्माएं वो गलतियां ना करें, उनसे गलतियां ना हो। और अगर उनसे गलतियां होती हैं तो एक बारी दो बारी अगर हो जाए कि अगर वो जहाज़ आकर के पत्थरों से टकरा जाए तो बहुत मुश्किल हो जाएगी। तो हम वैसे ही हम एक लाइट हाउस बन जाएं और एक माइट हाउस मीन्स शक्तिशाली हाउस बन जाए, जो कि शक्ति का एक बीकन हो, एक प्रतीक हो, एक उजाला हो। तो बाबा कहते हैं वरदानी रूप से सेवा करने के लिए पहले स्वयं में शुद्ध संकल्प चाहिए।
खुद के अंदर भी क्या होने चाहिए, पहले थॉट्स कैसे होने चाहिए, आपके शुद्ध होने चाहिए, पवित्र होने चाहिए, प्योर होने चाहिए। कि अगर आपका किसी के प्रति भी अगर अशुभ संकल्प है तो आप किसी का भी भला कर नहीं सकते हैं इस लाइफ में। अपना ही छोड़ दीजिए, आप अपने रिश्तेदारों का, अपने संबंधियों का भी भला नहीं कर पाएंगे। तो बाबा कहते हैं संकल्प चाहिए तथा अन्य संकल्पों को सेकंड में कंट्रोल करने का विशेष अभ्यास चाहिए। सोचिए जरा, वो कैसे हो पाएगा? जब आप मेडिटेशन आके सीखेंगे, जब आप समझेंगे कि कौन से थॉट्स इम्प्योर थॉट्स हैं, कौन से थॉट्स वेस्ट थॉट्स हैं, और कौन से थॉट्स पर मुझे लगाम लगाना है, कौन से थॉट्स को मुझे फिर से बिल्कुल भी रिपीट नहीं करना अपने मन में, तब जा कर के आप अपने थॉट्स को कंट्रोल कर पाएंगे। नहीं तो अगर हम ऐरे गहरे थॉट्स को या कुछ अच्छे थॉट्स को भी हम रोकने की कोशिश करें, या कोई बुरे थॉट्स को हम अचानक से रोकने की कोशिश करें, हमें पता ना हो कि इनको रोकना कैसा है, तो हम मेडिटेशन के बिना ये सारी चीज़ कर नहीं पाते। और हम कभी-कभी क्या होता है कि हम थक जाते हैं थॉट्स को कंट्रोल करते करते। लेकिन जो सही विधि है वो ब्रह्मा कुमारी इसमें सिखाई जाती है। बाबा कहते हैं सारा दिन शुद्ध संकल्पों के सागर में लहराते रहो। अब शुद्ध संकल्प कौन से संकल्प होते हैं वो भी आप सीखते हैं आकर के ब्रह्मा कुमारी इसमें, जिसमें कि आप सारी दुनिया के लिए अच्छा सोचते हैं, सारी आत्माओं का भला का सोचते हैं। आप मेडिटेशन में सबको साकाश देते हैं, सबको पवित्र संकल्पों की अंजलि देते हैं। तो ये थॉट्स कौन से, ये पवित्र संकल्प कौन से हैं, ये भी आप आकर के ब्रह्मा कुमारी में सीख सकते हैं। सारे दिन शुद्ध संकल्पों के सागर में लहराते रहो और जिस समय चाहे शुद्ध संकल्पों के सागर के तले में जाकर साइलेंस स्वरूप हो जाओ। तो ऐसा साइलेंस मिल सकता है प्योर थॉट से, कंप्लीट पवित्र थॉट से, कि आप कंप्लीटली अपने सारे संकल्पों को रोक करके स्थिरता में पहुंच करके आप उसके तले पे जब सागर के पहुंच जाते हो तो कोई हलचल नहीं होती। हलचल सिर्फ ऊपर होती है जहाँ पर पानी की लहरें होती हैं। लेकिन आप जितना गहराई में जाएंगे, बहुत ही गहरे गहरे संकल्पों में जाएंगे, तो आपके अंदर और साइलेंस आती जाएगी। लेकिन अगर आप ऊपर ही बातें करते रहते हैं, ऊपर ही संकल्पों का आप वार्तालाप करते रहते हैं औरों के साथ में, तो आप देखेंगे कि उन संकल्पों में बहाव होता है, उनमें कोई भी भारीपन, मतलब कि कैसा, उसका कोई वेट होना, उसकी कोई वैल्यू होना, वो नहीं होता। तो जो ऊपर से जो लहरें होती हैं, जो गुजरती रहती हैं, उनकी कोई वैल्यू नहीं होती है। वैल्यू होती है जब आप गहराई में जाते हैं, जब जाकर के आप मोतियों को पाते हैं। तो इसमें भी अगर आप शुद्ध संकल्पों की गहराई में जाते जाएंगे जाते जाएंगे तो आपको मोती मिलेंगे। ऐसे थॉट्स जो कितने पवित्र होते हैं, जिस कारण से आपका मन भी स्थिर हो जाता है और आप साइलेंस को महसूस करते हैं। तो बाबा कहते हैं संकल्पों पर पूरा कंट्रोल हो और बुद्धि व संस्कार पर पूरा अधिकार हो।
संकल्प पर कंट्रोल, बुद्धि पर पूरा अधिकार। बुद्धि को हम बोलें कि ऐसा सोचो लेकिन वो सोचना कुछ और चले जाए। बुद्धि को हम बोलें कि बस अब ये बात नहीं सोचनी है आपको, यहाँ लगाम दो लेकिन वो लगाम ना लगाए, ऐसे नहीं। और संस्कार मतलब आदतें, कि आदत हो कि अच्छा सोचने की लेकिन बीच बीच में क्या हो, बुरे संकल्प आने शुरू हो जाए। फिर आप कुछ अच्छा सोचे फिर बुरे संकल्प आ जाए। तो मतलब हमें ऐसे संस्कार बनाने हैं जिसमें हमारे संकल्प सदा ही पवित्र रहे। ये प्रैक्टिस से होगा, जो कि हम सब करते हैं ब्रह्मा कुमारी इसमें। वह संस्कार पर पूरा अधिकार हो, तब लाइट माइट हाउस बन वरदानी रूप से सेवा कर सकेंगे। आप सोचिए कभी लाइट हाउस लाइट दे रहा है, किसी दिन लाइट हाउस बंद हो गया, फिर किसी दिन चल उठा। तो उस तरीके से अगर हमारे संकल्प किसी दिन वेस्ट चल रहे हैं, किसी दिन प्योर चल रहे हैं, तो किसी दिन हम किसी को गाइड कर पा रहे हैं, किसी दिन हम किसी को गाइड ना कर पाए, तो उसको लाइट हाउस और माइट हाउस नहीं कहा जाएगा। तो इसी के साथ में आज का वरदान आपके पास मिल चुका है और ओम शांति।